News room live sponsored by Chandragupta Academy, top floor, Rama Govind Palace, Rewa.
नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है। प्रदेश की चार बड़ी खबरों के साथ हाजिर हुए हैं। Madhya Pradesh की पहली बड़ी खबर की बात करते हैं। आज एमपी बोर्ड दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट एक साथ घोषित किया गया और Madhya Pradesh में दसवीं के 60 प्रतिशत और बारहवीं के बहत्तर प्रतिशत विद्यार्थी जो हैं पास हुए हैं। स्कूल शिक्षा मंत्री इंदर सिंह परमार ने सिंगल क्लिक से रिजल्ट जारी किया। आपको बता दें कि दसवीं में छतरपुर की नैन्सी दुबे और विंध्य क्षेत्र के सतना जिले की सुचिता पांडे ने टॉप किया है। दोनों ने चार सौ छियानवे नंबर अर्जित किए हैं। 99.2 परसेंट हासिल कर दोनों ने ही टॉप किया है। और बारहवीं के अलग अलग विषयों में नौ टॉपर्स हैं जो कि लड़कियां हैं। बारहवीं में श्योपुर की प्रगति मित्तल ने प्रदेश में सभी संकाय में ओवरऑल टॉप किया है। प्रगति ने विज्ञान गणित समूह में 500 में से चार सौ चौरानवे अंक हासिल किए हैं। संकाय के हिसाब से देखें तो कला समूह में सागर की इशिता दुबे ने टॉप किया है। विज्ञान गणित समूह में श्योपुर की प्रगति मित्तल, कॉमर्स समूह में मुरैना की खुशबू शिवहरे ने टॉप किया है और जीव विज्ञान समूह में शाजापुर की दिव्यता पटेल ने टॉप किया है। काफी खुशी की बात है कि इन तमाम जो सब्जेक्ट्स हैं उसमें लड़कियों ने बाजी मारी है और इस बार भी ओवरऑल देखा जाए तो लड़कों के मुकाबले लड़कियों ने ज़्यादा अंक अर्जित किए हैं और टॉपर्स की लिस्ट में भी लड़कियों के ज़्यादा नाम है। खुशी की बात यह है कि विंध्य क्षेत्र के कई जिले इसमें शामिल हैं जहां पर विद्यार्थियों ने टॉप किया है। रीवा, सीधी, सिंगरौली, सतना की बेटी ने दसवीं में टॉप किया है। आपको बता दें कि रीवा में बारहवीं का जो परीक्षा परिणाम आया है तो रीवा जिले का देखें तो कला समूह में रोशिता सिंह ने टॉप किया है। गणित समूह में श्रीजन पांडे, विज्ञान गणित समूह में सत्यम दुबे, इसके अलावा प्रवर श्रीवास्तव, आदर्श पांडे, आदित्य सिंह, साक्षी पाठक, ऋषभ ओझा, आस्था सिंह, राज बंसल, सुधांशु त्रिपाठी, आयुष मिश्रा, कोमल कुशवाहा, बयार गौतम, सुप्रिया सोनी, रितिका शर्मा, सक्षम उपाध्याय, आस्था शुक्ला, अर्पित सिंह, शालिनी पांडे और प्रांशी गुप्ता, ये वो सभी छात्रों के छात्र छात्राओं के नाम हैं जिन्होंने दसवीं और बारहवीं में टॉप किया है और अपने घर का, परिवार का, साथ ही जिले का नाम रोशन किया है। तो आज इंतज़ार, काफ़ी इंतज़ार के बाद दसवीं और बारहवीं के परीक्षा परिणाम घोषित कर दिए गए हैं। बढ़ते हैं दूसरी बड़ी खबर की ओर। Madhya Pradesh में चल रहे 6000 पदों पर आरक्षक भर्ती से जुड़ी हुई बड़ी खबर। अब ये जो भर्ती प्रक्रिया है, आरक्षकों की भर्ती प्रक्रिया Madhya Pradesh हाईकोर्ट के आदेश के अधीन होगी। इस संबंध में लगाई गई भूतपूर्व सैनिकों की 33 याचिकाओं पर सुनवाई हुई है। सुनवाई के बाद कोर्ट ने Madhya Pradesh शासन समेत Madhya Pradesh व्यावसायिक परीक्षा मंडल को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब किया है। इसके साथ ही कोर्ट ने आदेश दिया है कि आरक्षकों की भर्ती प्रक्रिया हाईकोर्ट के अंतिम आदेश के अधीन होगी। 33 याचिकाओं पर सुनवाई हुई है। याचिकाकर्ताओं ने अपनी याचिका के माध्यम से दलील दी थी कि Madhya Pradesh शासन ने कुल 6000 पुलिस आरक्षकों के पदों का चयन करने के लिए भर्ती परीक्षा आयोजित की थी। इसमें 601 पद एक्स सर्विसमैन के लिए आरक्षित किए गए थे। आरक्षकों के कुल 6000 पदों के लिए प्रथम प्रवेश परीक्षा पूर्ण हो चुकी है, जिनमें से 30,000 उम्मीदवारों को अगली प्रक्रिया के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है, लेकिन इसमें एक भी फौजी या एक्स सर्विसमैन शामिल नहीं है। याचिका में आंकड़े पेश किए गए और याचिकाकर्ताओं ने कहा कि इस तरह से नियमों का उल्लंघन किया गया है। याचिकाकर्ताओं ने यह दलील भी दी है कि एक्स सर्विसमैन के पदों को सामान्य श्रेणी से अभ्यर्थियों द्वारा नहीं भरा जा सकता, क्योंकि नियम के मुताबिक एक्स सर्विसमैन के पदों पर सिर्फ एक्स सर्विसमैन ही भर्ती होते हैं। इन तमाम तर्कों को सुनने के बाद हाईकोर्ट ने शासन समेत अन्य पक्षों को जवाब तलब किया है और अब मामले की अगली सुनवाई 5 मई को होगी। अगली खबर की बात करते हैं। Madhya Pradesh में शिक्षक भर्ती प्रक्रिया फिर से शुरू की गई है। स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा इसकी जानकारी दी गई है। Madhya Pradesh में संचालित शासकीय स्कूल में व्यापम शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। आवेदन आमंत्रित करने की प्रक्रिया कब से शुरू होगी, इसके लिए कोई जानकारी अभी प्रेषित नहीं की गई है। स्कूल शिक्षा विभाग की माने तो स्कूलों में व्यापा, व्यायाम शिक्षकों के रिक्त पदों को भरा जाना है और इसके लिए कार्यवाही की प्रक्रिया शुरू हो गई है। जल्द ही शासकीय स्कूलों में व्यायाम शिक्षकों की भर्ती की जाएगी। अगली खबर की बात करते हैं। आज मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने प्रदेशवासियों को बड़ी सौगात दी है। स्वास्थ्य व्यवस्था से से जुड़ी हुई ये सौगात है। व्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए 108 संजीवनी एक्सप्रेस का लोकार्पण किया गया है। इसके साथ ही 108 संजीवनी योजना एक्सप्रेस के वाहनों की संख्या में वृद्धि की गई है। सीएम शिवराज सिंह चौहान ने बड़ी घोषणा की है। उन्होंने कहा है कि इस वर्ष पर स्वास्थ्य बजट में 29 फीसदी की वृद्धि की गई है। साथ ही सीएम ने कहा कि पच्चीस हजार की आबादी पर मुख्यमंत्री संजीवनी क्लिनिक शुरू किया जाएगा। साथ ही प्रदेश को वर्ष 2025 तक टीबी मुक्त और वर्ष 2030 तक मलेरिया मुक्त करने का लक्ष्य रखा गया है। संजीवनी और एम्बुलेंस के लोकार्पण के साथ ही इस कार्यक्रम में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों को यह निर्देश दिए हैं कि जो भी व्यवस्थाएं, जो भी सुविधाएं जनता के लिए रखी गई हैं वो उन तक पहुंचे और अगर शिकायत मिलेगी तो उन्होंने एक बयान भी दिया है कि मामा इस मामा इस समय खतरनाक मूड में है। ये बयान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का है और इस बयान के माध्यम से उन्होंने सीधे तौर पर स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों को ये निर्देश दिए हैं कि जो योजनाएं हैं स्वास्थ्य विभाग की उनको सही ढंग से प्रदेश की जनता तक पहुंचाया जाए और जो ये एम्बुलेंस की व्यवस्थाएं की गई हैं, जो संख्या बढ़ाई गई है एम्बुलेंस की, जननी एक्सप्रेस की, वो आम जनता तक सही तरीके से पहुंचे। आज की चार बड़ी खबरें, तमाम खबरों के लिए बने रहिए Vindhya टाइम्स के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
News room live sponsored by Chandragupta Academy, top floor, Rama Govind Palace, Rewa.